आज आप लोगों को झारखन के इतिहासी जन्जातियों का उत्सव जत्रमेला के बारे बताने जा रहा हूं ये जत्रमेला को झारखन में मूर्मा जत्रा के नाम से जाना जाता है कई लोग इस जत्रा मेला के बारे बहुत कम ही जानते हैं और जो जानते हैं उस जत्रा मेला की पीछे क्या इतिहास है क्या खासियत है उसके बारे नहीं जानते है इसलिए मैं आज आपको इस मेले के अहमियत पर प्रकार डालता हूँ मुर्मा जत्रा राची से 23-25 किनुम्टर दूर मांडर रिस्तित एक गाउं का है जिसे मुर्मा कहा जाता है वहीं लगता है यह मेला इस कारण उस मेला का नाम हो गया मुनुमा मेला गाउं का नामकरण भी उस जत्रा के नामकरण पर ही हुआ है इसलिए इस मेले को मुनुमा जत्रा कहा जाता है मुनुमा जत्रा मुन्डा जन्जाती और उराउं जन्जातियों के मिलन की एक गाथा बताती है सबको घ्यात है कि उराओं सम्धाई के लोग जनजाती के लोग बिहार के रोतास गड़ से झारखंड आये थे उनका प्रवेस छोटनाकूर प्रवेस में हुआ जब तब मुंडाओं ने देखा कि उराओं जन्जाती और मुंडा जन्जाती के रहन सन खान पान मिलती जुलती है तो उन्हों ने उन्हें अपने छेत में प्रवेस करने का धिकार दिया मुंडा मेला विसेशकर मुंडा उराओं के बीच सांस्कृतिक, समार्जिक और छेतर का आपसी बटवारे और समझोता का प्रतिक चीन है उनके प्रतिक चीन सरुप आज से हजारों साल पहले मुंडा में एक खुटा गाडा गया था जिसे आज सक्ति खुटा के नाम से लोग जानते हैं, उसकी पूझा करते हैं, उस पर आस्था हैं और उस सक्ति खुटा को अधार मान के लोग महां प्रते एक वर्स मुर्मा जत्रा में सामिल होते हैं इसी सक्ति खुटा जो उनके समझोता का प्रतिक चीन है मुंड़ा और उराओं जंजाती ने मिल कर आपसी समझोता के तहँ छेतर का विभाजन किया था जो छ्टनाकपूर परदेश से मुलता मुंड़ाओं का छेतर कहा जाता है यह मुंडा बहुर प्रजाती जंजाती समधाई के लोग मिलते हैं जब उराओं का परवेश च्छटनाकपूर में हुआ तो मुंडाओं ने उन्हें पच्मी छोर का इलाका दे दिया और स्वाई मुंडा जंजाती के लोग दुसरे छोर में आके बसे पच्मी छोर दुसरे छोर में जो मुंडाओं के बीच और उराओं के बीच छेतर का भी भाजन हुआ उसी की याद में मुल्मा मेला मनाये जाता है तो ठीक है आपको इस वर्ष मुल्मा मेला 2019 की कुछ जल्गया दिखाते हैं आसा करते हैं कि आपको अच्छा लगेगा और उमीद भी करते हैं कि आप भुष में याने मुल्मा मेला एक बर जरू देखें वहां की जो सान्सिप्तिक संवाजिक परमपरिक जो चीज़े है मेले की खासिया थे उसको जरूर्ट देखे और समझे और लोगों को प्रशाइद करें धन्यवाद आप किसकी से देख रहे हैं, इसी को मुनमा मेला की खासिया था, इसी को सक्ति कुटा कहा जाता है, यहां कई जंजाते समझाई कि लोग पारंप्री बेदुसा में लोग आए वे हैं, सभी सक्ति कुटा की फूजा कर रहे हैं, मानियता है और यह नियम भी है कि वहाँ 24 दिया जलाये जाता है, जो सक्ति क कुटा को प्रतात्मा कुट से से अस्था कą प्रकट करते हैं, आप देख रहे हैं कई लोग उस सक्ति कुटा के जाने से पहले बेदी जो है और जो बनावा हुआ है, जमी घुक प्रात्ना करते हैं यह सकतिकुटाफ देख रहे हें, कुछ महिलाएें, जो है, ऊक्रूस है, उस महिलाच होगी रहे हैं, और देखने में अच्छा है लगता है कई लोग आते हैं अपने पूर्वजों को याद असंसी धर्वों को बचाने और देखने के लिए और ये जत्रा का समय है तो जो पहड़ा राजस्शमीती है उसके द्वारे कुछ महला स्वय से भी कारे करताओं को को लखेत महलाओं को ते रेडी किया गया है जो वीदी वज़ता तंभाले पर युदान दे तो इसके लग महला के अलावा पुरुस से युवा स्वय साता मंगली को भी दियार किया गया है जो फुरुस ज़दान देखने तो इसमेले पारशक का दूश्च्या है जहां करें च चारा के सामगी और खान पान से ज़ब जब चिज़े ज़िए